सो, हम लोग चैप्टर नंबर टू कर रहे हैं NRA का। तो आ, मैं आपको लास्ट से थोड़ा सा रिवाइज़ करवा दूँ कि हमने इसमें सोर्सेज ऑफ लॉ देखा, कॉमन लॉ, स्टैचू लॉ जो इंपॉर्टेंट था, types of law, civil law, criminal law, ठीक है, ये आप लास्ट वीडियो देख लीजिएगा। इसके अलावा हमने जो है वो रीडर, टाइपिस्ट, रिकॉर्ड कीपर, जज और जो है वो लॉ के अंदर जो कोर्ट रूम होता है उसके अंदर कौन कौन होता है वो देखा। सिविल और क्रिमिनल लॉ देखे हमने। फिर हमने जो है उसकी ऑर्गेनाइजेशन देखी कि फर्स्ट, सेकंड, थर्ड इंस्टेंस कैसे होता है, ये सारी चीज़ें पेपर में पूछी जाती हैं। इसके अलावा हमने देखा आरएमपी के बारे में हमने जाना वो कौन होता है और वो कैसे अपनी ड्यूटी परफॉर्म करता है और समन कैसे किया जाता है उसको। फिर Court Evidence क्या होता है और जो है वो उसकी टाइप्स क्या होती हैं, डायरेक्ट, सर्कमस्टेंशियल और ओपिनियन ऑफ एक्सपर्ट, ठीक है। उसके बाद स्टेजेस देखिए, एग्जामिनेशन, चीफ, क्रॉस और री एग्जामिनेशन, ठीक है। तो इसके अलावा हमने जो है वो डाइंग और डेपोजिशन और डाइंग डिक्लेरेशन के बारे में देखा जो बहुत इंपॉर्टेंट है क्यों। अच्छा, अब हम देखते हैं कि अब हम स्टार्ट करते हैं जहाँ से हमने छोड़ा था, लीगल प्रोसीजर, ठीक है। लीगल प्रोसीजर क्या होता है कि ये Court of Law के अंदर परफॉर्म किया जाता है। किसी जो जब एक प्रोसीडिंग चल रही होती है, लीगल प्रोसीडिंग, तो वो लीगल प्रोसीजर होता है। अच्छा, सिविल कोर्ट जो है वो उसमें क्या होगा कि मैंने आपको पहले भी बताया हुआ है कि दो तरह के लॉ होते हैं, सिविल लॉ और क्रिमिनल लॉ। उसीलिए सिविल लॉ जो यहाँ पे किया जाता है, जिसको जहाँ पे देखा जाएगा वो होता है सिविल कोर्ट, और क्रिमिनल लॉ जहाँ पे देखा जाता है वो होता है क्रिमिनल कोर्ट, ठीक है। अब जो यहाँ पे हमारे पास जो है ना दो टर्म्स हैं, प्रिजम्पशन और एक्सेप्शन, ठीक है। तो प्रिजम्पशन क्या होती है कि हर बंदा जो है ना वो अपने काम के लिए रिस्पॉन्सिबल है और हर बंदा मासूम है जब तक कि उसको मुजरिम साबित नहीं कर दिया जाता, ये प्रिजम्पशन है। और एक्सेप्शन में कुछ लोग आ जाते हैं। फॉर एग्जांपल एक बंदे ने क्राइम की है लेकिन वो इस बात को आगे से कर देते हैं कि वो पागल है, फॉर एग्जांपल वो इंसेन है या वो इमेच्योर है या उसे इंटॉक्सिकेट किया गया था जब उसने ये क्राइम किया, यानी कि उसे किसी ने कुछ खिला दिया था, कुछ पिला दिया था, वो अपनी सेंसेस में नहीं था, या वो कोई बच्चा है जो दस साल से कम उम्र का बच्चा है, तो ऐसे लोग जो है ना वो एक्सेप्शन में आ जाते हैं, यानी कि उनका जो अब प्रोसीजर है ना थोड़ा सा डिफरेंट हो जाएगा। यानी 1834 में मैकनॉटन्स रूल जो है ना वो लाया गया था, उसमें जो है ना अब इसको चेंज कर दिया गया है डरहम रूल से, ठीक है। जो फिल वक्त इंपॉर्टेंट है वो डरहम रूल जो पेपर में पूछा जाता है हम उसको देखते हैं। मैकनॉटन्स रूल के मुताबिक इस तरह से है कि जो पर्सन है ना वो इस तरह से था, for example policeman at shoulder, के किसी आदमी ने आपके कंधे पर ना बंदूक रख दी है, तो आपने उसके कहने के अंदर आप जो भी कर रहे हो कर रहे हो, आपका अपना दिमाग काम नहीं कर रहा, तो आपने जो काम तो किया, आपने क्राइम तो किया, लेकिन आप उसके लिए रिस्पॉन्सिबल नहीं हो because you were not in your सेंसेस और आप जो मेंटली इल पर्सन थे इसलिए, ठीक है। डरहम रूल जो है ना ये 1954 में आया। ये क्या कहता है कि एक्यूज जो है ना इज़ नॉट क्रिमिनली रिस्पॉन्सिबल, ठीक है। उसने किया ज़रूर है काम, उसने क्राइम ज़रूर किया, लेकिन वो क्रिमिनली रिस्पॉन्सिबल नहीं है उसके लिए, अनलॉफुल एक्ट के लिए। क्यों? क्योंकि वो मेंटल डिजीज़ का पर्सन था। अब जब कोई बंदा प्ली ऑफ इंसेनिटी दे देता है ना कि इंसेन होता पागल, यानी कि वो पागल था या इस तरह, तो उसमें हम फर्दर तीन चीज़ें जो है ना वो देख सकते हैं, यानी अनफिट टू प्लीड, ठीक है, वो बंदा जो है ना वो फिट नहीं है प्ली के लिए, वो गलत बंदा है। फॉर एग्जांपल यानी कि वो बंदा जो है वो पागल ज़रूर है, लेकिन जब उसने क्राइम किया था ना उस वक्त अपनी पूरी सेंसेस में था। यानी एक बंदे ने कत्ल किया, ठीक है, और वो कत्ल उसने अपने पूरे होशो हवास में किया, उसे पता था कि मैं कत्ल कर रहा हूँ और वो उससे नुकसान पहुँचाने के लिए कर रहा है, और उसके बाद कुछ हो गया कि वो मेंटली इल हो गया, तो ऐसा बंदा जो है ना वो अनफिट टू प्ली है, ठीक है। उस बंदे को सज़ा मिलेगी, लेकिन कोर्ट वेट करेगा, ठीक है, डिफेंडेंट के कि डिफेंडेंट जो है ना जब तक उसकी सैनिटी रिस्टोर ना हो जाए, ठीक है। दूसरी चीज़ जो आती है वो है गिल्टी बट इंसेन, यानी कि वो बंदा मुजरिम है लेकिन वो पागल है, यानी कि वो बंदे ने ना क्राइम किया है, लेकिन वो एक बंदा एक होता है ना कि आ, वो मेंटली इल पर्सन है, ठीक है, मेडिकली उसकी रिपोर्ट्स बताती हैं कि वो मेंटली इल है, उसने क्राइम किया है, वो गिल्टी ज़रूर है लेकिन वो इंसेन है, तो ऐसे बंदे को सज़ा नहीं दी जाएगी, उसे मेंटल हॉस्पिटल में भेज दिया जाएगा उसके इलाज के लिए। और एक होता है डिमिनिश रिस्पॉन्सिबिलिटी, यानी ये भी वही बंदा है कि वो मतलब मेंटली इल था, ठीक है, लेकिन उसको ना अब जो उसकी सज़ा मिलनी थी ना, फॉर एग्जांपल अगर पहले उसे फांसी देनी थी, तो अब अगर उसने कहा है या जो डिफेंडेंट साइड है उसने कहा कि ये बंदा जो है वो पागल है, ठीक है, तो अब जो है ना उसको उसकी रिस्पॉन्स यानी उसको जो सज़ा है ना या जो उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो कम कर दी जाएगी, यानी कि उसको उतने ज़्यादा नहीं दिया जाएगा जितना पहले उसको मिलना था। फॉर एग्जांपल उसको सेंटेंस यानी कि जो फांसी है वो नहीं दी जाएगी, हो सकता है उसको कैद कर दें या कुछ भी, ये डिपेंड करता है। अच्छा, उसके बाद जो है ना हमारे पास जो क्रिमिनल जस्टिस है ना उसमें हम ना क्राइम की डेफिनेशन कैसे करते हैं वो यहाँ पे लिखी हुई है, ठीक है। सब्सटेंशियल सब्सटेंसिव क्रिमिनल लॉ जो है ना वो डील करता है क्राइम के साथ। तो क्राइम किस तरह का होता है, क्राइम में दो चीज़ों का होना ज़रूरी है, एक बंदे की इंटेंशन हो और दूसरा उस बंदे की एग्जीक्यूशन हो। इंटेंशन किस तरह से कि मेंस री, वो कहते हैं कि दो लफ्ज़ हैं, एक है मेंस री एक है एक्टस रियस, ठीक है। मेंस री ये है कि उस बंदे की इंटेंशन है, वो बुरा नुकसान पहुंचाना चाहता है किसी बंदे को, लेकिन जब तक फॉर एग्जांपल एक बंदा एक चाहता है कि मैं उस बंदे को कत्ल कर दूं, लेकिन उसने कत्ल नहीं किया तो वो क्रिमिनल नहीं है। तो उसके लिए जब तक वो अपने काम को परफॉर्म नहीं कर लेता ना, अपने इवल एक्शन को परफॉर्म नहीं कर लेता, तब तक वो क्रिमिनल नहीं है। तो इसमें दोनों चीज़ों को आना ज़रूरी है। फिर वो कहते हैं कि दोनों बातें होनी चाहिए कि अगर एक बंदे को आप क्रिमिनल तब बोलोगे जब उसकी इंटेंशन भी गलत थी, ठीक है, वो कत्ल करना चाहता था फॉर एग्जाम्पल, दूसरी चीज़ उसने कत्ल कर भी दिया, अब वो क्रिमिनल है। अगर इन दोनों में से कोई एक चीज़ भी कम है, फॉर एग्जांपल उसकी इंटेंशन है कत्ल करने के लेकिन उसने कत्ल नहीं किया तो वो क्रिमिनल नहीं है।
फॉर एग्जांपल एक बंदे ने कत्ल कर दी है लेकिन उसकी इंटेंशन नहीं थी वो कत्ल करे। मिसाल के तौर पे एक बंदा अपनी बंदूक साफ़ कर रहा था, ठीक है, और उसकी बंदूक से गलती से गोली निकल गई और सामने कोई खड़ा था उसको लग गई, ठीक है, ये तो डिफरेंट चीज़ें आ जाती है। मिसाल के तौर पे एक बंदा पागल था, ठीक है, और उसने कत्ल कर दिया लेकिन उसकी इंटेंशन नहीं थी कि मैं कत्ल करूँ। फॉर एग्जांपल एक दस सा, साल से कम उम्र बच्चे है, सात साल का बच्चा है, वो उससे गलती से किसी को चाकू लग गया और उस बंदे की डेथ हो गई, तो इस तरह से जो है ना वो एक पर्सन क्रिमिनल कंसिडर नहीं किया जाएगा। अब देखें कुछ चीज़ है, जज जज तो आपको पता क्या होता है, कोर्ट ऑफ जस्टिस, डॉक्यूमेंट वही के लिखी हुई चीज़ होनी चाहिए। ऑफेंस होता है कि a thing made punishable by Pakistan, यानी कि एक चीज़ जो है ना अगर वो उसको परफॉर्म करेंगे तो वो सज़ा मिलेगी, ठीक है। ओथ होता है वादा, जिसको जो अब कोई भी गवाह जो है वो पहले लेता है। इंजरी वो होती है कि कोई या तो बॉडी को नुकसान पहुंचाया या माइंड को नुकसान पहुंचाया, यानी कि उसे मेंटली टॉर्चर किया गया। जैसे सोशल में तो कुछ चीज़ होती हैं कि जिसमें आपकी बॉडी को नुकसान नहीं पहुंचाया, कोई चोट नहीं दी, लेकिन लाइक सोशल मीडिया का यूज़ करते हुए। अच्छा, रेपुटेशन को, इस बंदे को रेपुटेशन को नुकसान पहुँचाई या उसकी प्रॉपर्टी को नुकसान पहुँचाई, ये सारी चीज़ें इंजरी में आएंगी। एजोल्ट ये है कि क्रिमिनल फोर्स जो है ना वो किसी इंसान ने यूज़ की है, ठीक है, तो ये एजोल्ट होता है। गुड फेथ, ठीक है, यानी कि एक अच्छा faith, anything done with due care and attention is said to be done in good faith, ठीक है, प्रॉपर जो है ना वो केयर और अटेंशन के साथ जो किया जाएगा उसे कहेंगे गुड फेथ के साथ। कंप्लेन, शिकायत, इंक्वायरी और इन्वेस्टिगेशन, इन तीन चीज़ों का ना इंपॉर्टेंट है। इंक्वायरी जो होती है ना ये करता है मजिस्ट्रेट, ठीक है, या कोर्ट करता है, ठीक है। इन्वेस्टिगेशन होती है ये पुलिस करता है, ये मजिस्ट्रेट नहीं करता, ठीक है, ये चीज़ इंपॉर्टेंट है। और जो जुडिशियल प्रोसीडिंग है ना ये वो होती है जो कोर्ट के अंदर होती है और ओथ लेने के बाद होती है, तो इन तीनों चीज़ों में फ़र्क है, ठीक है। पुलिस जो करेगी वो इन्वेस्टिगेशन होती है, मजिस्ट्रेट और या कोर्ट, कोर्ट जो करेगा वो इंक्वायरी होती है, और जो ओथ के साथ होती है वो जुडिशियल प्रोसीडिंग होती है, ठीक है। इसी तरह पब्लिक प्रोसिक्यूटर वो बंदा होता है जो गवर्नमेंट ने हायर किया या हाई कोर्ट के अंदर है जो काम कर रहा है। समन होता है किसी को बुलाना, जो कोर्ट बुलाता है और उसके जो रिटर्न साइन स्टैंप लगा के उसको बुलाया जाता है, जैसे आरएमपी को बुलाया जाता है उसके मशवरे के लिए। वारंट ऑफ अरेस्ट जो है, यानी कि अगर वो साइन और स्टैम्प पेपर होता है कि अगर वो ना आया तो उसको अरेस्ट कर लिया जाएगा। बेल होती है कि एक बंदे को बेल जो है वो करवा ली, ठीक है, जैसे ही तो आपने सुना ज़मानत करवा लेना किसी की, ठीक है, और उसको पैसे देकर बाहर निकाल लेना फॉर सम टाइम, ठीक है। और ये बॉन्ड होता है, ठीक है, और उसके दरमियान डेपोजिशन मैंने आपको पहले बता दिया, और एफिडेविट जो है ये एक ओथ होता है प्रॉपरली, ठीक है।